कि Communication क्या होता है? Normally क्या होता है कि जब हम लोग आपस में बात चीत करते हैं एक दूसरे से, आप अपने फ्रेंड्स से बात करेंगे, आप अपने फैमिली मेंबर से बात करते हैं, तो आप क्या करते हैं? अपनी बात, अपनी इंफॉरमेशन, अपनी नॉलेज को उनको बताते ह अपनी इंफॉरमेशन या फिर आपने जो बताया, उसके उपर आपको फीड़बैक आपस आपको बताता है, तो यह जो आप activity करते हैं, that is communication, और यह communication क्या है? यह continuous है, और हर जगा, हर समय, हर वक्त जो है, आप कहीं न कहीं किसी न किसी से communication कर रहे होते हैं, तो communication का मतलब क्य is the exchange of information by speaking, writing or using some other medium, तो communication क्या हो गया? एक्सचेंज करना, किसी इसका information का, ideas का, thoughts का, opinions का, चाहे वो आप बोल के कर रहे हो, चाहे आप लिख के कर रहे हो, चाहे किसी दूसरे medium का use करके जो है, आप communicate कर रहे हो, एक दूसरे से, लेकिन आप क्या करते हो? एक्सचेंज करते हो, information, thoughts, opinions, तो communication का हिंदी मतलब क्या होता है? संचार, तो communication को दूसरे तरह के सकरम बात करें, तो क्या कहेंगे? act of transferring information from one place, person or group to another, तो यह क्या हो गया? कि information को एक जगा से, एक person से, या फिर एक group से, किसी दूसरे person, place, ग्रूप में transfer करना ही क्या कहलाता है? communication कहलाता है, तो अब बात करने की communication word कहां से आया है? तो communication word जो है डिराइव हुआ है, Latin word से, कहां से? Latin word से, तो normally MCQs में आते हैं equations की communication word is derived from, तो पहला तो एक question होगा है कि Latin word से डिराइव हुआ है, अब यह पूचा जा सकता है कि कौन से Latin word से डिराइव हुआ है? तो देखिए, दो options आते हैं, कहीं कहीं common है, इसका मतलब होता है common, यानि की common, communication हम क्या करते हैं? जो चीज हमें पता है, वो हम share करते हैं दूसरे से और उसको common कर देते है, common means जो सब को पता है, अगर सिर्फ आपको पता है, यह सिर्फ सामने वाले को पता है, वो personal होगा, फिर वो common नहीं हुआ, और communication हम क्या करते है, अपनी चीजों को share करते हैं दूसरे से और जब आपने अपनी चीज़ शेयर कर दी दूसरे से तो वो क्या हो जाती है common हो जाती है तो communic word जो Latin word है यहां से communication word जो है डिराइव हो है और जिसका मतलब होता है common तो communication भी Latin word है लेकिन हो वर्व है किसका इसका मतलब क्या होता है sharing, informing, spreading या फिर making common तो communication क्या हो गया वर्व हो गया वर्व मतलब की क्रिया अब यहां पर कहते है common बनाने की क्रिया तो communicate means क्या हो गया कैसे चीजों को common बनाया जाएगा communication करके भाई आप चीजों को share करोगे चीजों को transfer करोगे एक जगह से दूसरे का information को share करो पहुंचा रहे हो तो आप वो चीज क्या हो जाएगी वो common हो जाएगी तो communicate भी आप से पूछा जा सकता है कि Latin word communicate से communication डिवाइड हुआ है या फिर Latin word communicate से भी communication डिराइव हुआ है तो यह दोनों ही आप बता सकते हैं तो communication मतलब क्या हो गया exchange of information by speaking, writing or using some other medium तो कुछ ओधन से जिन्होंने communication को define किया हुआ है तो new man and summer ने जो है communication को define किया है उन्होंने कहा कि communication is an exchange of facts, ideas, opinions and emotions by two or more person तो communication क्या हो गया है new man and summer के according कि communication एक process है जहाँ पे हम facts, ideas, opinions and emotions को exchange करते हैं दो या दो से अधिक लोगों के बीच में तो that is communication इसी तरीके से according to Peter Little Peter Little ने क्या define किया है communication को कि communication is the process by which information is transmitted between individual and or organization so that understanding response results जाने कि जो भी information होती है वो transmit की जाती है चाहे अलग-अलग individuals के बीच में या फिर organization के बीच में जिससे की एक response जो है वो निकल के आता है तो communication क्या होगा एक process हो गयाता है according to Peter Little यह होगा communication अब बात कर लें business communication तो देखिए business communication normal सी बात है कि जब आप communicate करते हो चीजों को information को facts को share करते हो business purpose related है फिर किसी organization के अंदर communication हो रहा है तो चीज क्या कहलाएगी business communication कहलाएगी तो simply आप क्या कह सकते है business communication process of sharing information between people within and outside a company यानि कि यह क्या होगा एक तरिके का information sharing हो गया जहां पर आप within the company और outside the company की company से related जो बाहर के लोगे जैसे supplier हो गया transportation हो गया फिर government हो गया जो भी आप documentation related या फिर license related काम करते हैं तो बाहर के लोगों से मिलना पड़ता है तो उनसे जो communication करते हो भी क्या हो गया business communication हो गया टो business communication का main motive का होता है वही चीज क्या कलाता है वही चीज क्या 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 है? तो high level, top level, lower level इन सब के बीच में क्या होता है? Information, share होते है. ordered pass होते है, instructions फास होते है employee जो अपने graveyard है, वो higher level को बता है तो यह सब क्या है? कैसे बता के यहा रहा है? communication के तुरू, अगर communication ही नहीं होगा employee और organization के बीच में managers और employee के बीच में, तो क्या कोई काम हो सकता है, नहीं हो सकता है, इसी तरगे से employee को यह नहीं पता होगा कि उसको क्या करना है, जब तक कि उसको rule और instructions को guidance उसको पता नीचे लेगा, communicate नहीं किया जाएगा तो हर चीजे क्या है, communication पर depend करती है, आप घर पे बैठे हैं, आप को प्यास लगी है, तो आप जब तक या तो खुद ले लीजे, या फिर आप क्या करेंगे, जब तक आप सामने वाले को बताएंगे, नहीं कि आपको प्यास लगे, तब communication relating to business activity, तो जो भी business activity perform करते वक्त हम communication करते हैं, एक दूसरे से बारचीत करते हैं, information को share करते हैं, तो वही चीज़ क्या कहलाती है, business communication कहलाती है, अब बात करने कि nature and characteristics, business communication का nature क्या है, या characteristics क्या है, तो सबसे पहली चीज़ आपने देखा ही होगा, बहुत सारे पेछे भी आपने difference में देखा, क्या है, यह continuous process है, यानि कि one time नहीं है, कि एक बार आपने communicate कर दिया, चीज़े बता दिया, उसके बाद खतम, नहीं, आपको day to day यहाँ पे communication होता रहता है, एक दिन में आप कई बार communicate करेंगे, बार बार communicate करेंगे, और यह continuous process है, एक बार communicate करके खतम नहीं जागा, आपको बार बार चीज़े information को share करना होता है, facts, ideas, opinions को share करना होता है, तो continuous process हो गया, dyadic process, dyadic means होता है two-way process, क्या है, two-way है, यानि कि communication सिर्फ एक side से नहीं होती है, सामने वाले side से भी होती है, आगे चलके हम topics पढ़ेंगे process of communication, तो आप आप देखेंगे कि sender तो message भेजता है, साथ इसाथ receiver feedback भी देता थी, dyadic है, two-way है, यानि कि सिर्फ आप बोलना है कोई चीज़ होई नहीं सकती है, तो communication unavoidable है, या नेचर हो गया, characteristics हो गया इसी तरह से pervasive, pervasive means कि हर label पर, चाहिए वो top label हो, चाहिए वो middle label हो, चाहिए वो lower label हो हर label पर, जो है, communication की requirement होती है, communication हर जगा चाहिए होता है, हर जगा required होती है तो यह pervasive function है, यानि कि हर जगा जो communication होता है, हर level पे होता है, facilitate change, तो business communication, यानि communicate करके ही आप कोई भी change ला सकते हैं, अगर आपको suppose करें कि working pattern को employee के working pattern को change करना है, तो आप कैसे change करेंगे communicate करके, कि आप ऐसा नहीं, आप ऐसा करिए, आपको time table में, schedule में, या फिर working hours में, या फिर कोई भी changes लाने है, working pattern में, machine, कुछ भी change लाना है, तो आपको communicate करना जरूरी होगा, कोई machine खराब हो गई थे, employee को communicate करना होगा, managers को, managers को कोई rule या regulation में change करना है, तो वो communicate करना होगा, कि इसको employee को, ये change को facilitate करता है, इसी तरीके से remove misunderstanding and conflicts, यानि कि जो भी misunderstanding होती है, किसी भी organization में या किसी employee के अंदर, या किसी individual के अंदर, या फिर जो भी conflicts होती है, उसको reduce करता है, उसको remove करने में help करता है business communication, अगर communication नहीं होगा, तो conflicts आपके अंदर रहेंगी, misunderstanding रहेंगी, और आप उसको remove नहीं कर पाएंगे, और अगर किस employee के अंदर conflicts है, misunderstanding है, तो ये कही न कहीं उसकी communication कर रहे हैं, हम अपने organization goal को achieve कर निकल कर रहे हैं, तो अगर misunderstanding है, conflicts है employee के अंदर, तो क्या वो achieve हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, तो इसलिए, जो communication है, business communication अगर effective है, तो वो misunderstanding को, conflicts को remove करता है, और worker के performance को, employee के performance को improve करता है, ये बात होगी nature characteristics की, अब next topic देख ले, purpose of business communication, कि business communication का purpose का है, क्यों जरूरी है business communication, अच्छा से हो effective हो, क्यों जरूरी है, तो, but always जवात है, to issue, order and instructions, सबसे पहली चीज़, कि business में, जब हम communication करते हैं, तो orders को, instructions को, issue करने के लिए, हमें communicate करना जरूरी होगा, चाहे वो written form में हो, चाहे oral form में हो, आपको वहाँ पे, जो order से, instruction से, उस साथ, जो coworker है, subordinates, आपके नीचे काम करने वाले हो, उस superiors, जो आपके उपर, आपके boss होते हैं, उनसे communicate कर सके हैं, तो business communication, इसका भी main motive है, to convey the right information, right information, correct person को, superior को, चाहे, subordinate को, चाहे, peers को पहुंचाना हो, उसको convey करने के लिए business communication की requirement होती, to receive suggestions, suggestions, managers को को कुछ decision लेना है, या फिर suppose करें कि, नया plant open करना, नया branch open करना है, तो उसके लिए suggestions ले सकते हैं, employees से, subordinate से, superior से, किसी से भी ले सकते हैं, तो suggestion कैसे हैगा, communication अगर नहीं करोगे, तो कहीं से suggestion आएगा, नहीं आ सकता, तो communication ज़रूरी हो जाता है, to persuade people, किसी person को, किसी employee को समझाना है, तो कैसे understanding हो गया, या फिर कोई conflict हो गया है, तो उसको कैसे persuade करेंगे, communication करके, to provide counseling, किसी भी employee को demotivate हो गया है, फिर छोड़ के जाना चाहरा है, exit कर रहा है, आपके organization को, तो उसको समझाने के लिए, जो है, आपका, उसको counsel करने के लिए, उसको motivate करने के लिए, क्या करना पड़ता है, business communication का use करना पड़ता है, to learn, कोई भी चीज़ सीखनी है, चाहिए, वो training के थो चाहिए, और development के थो, वहाँ पर communication की requirement पड़ती ही, यह कुछ purpose है, क्यों business communication जरूरी है, किसी भी organization में, to achieve organizational goal, और ultimate goal होता है, किसी भी organization का, that is to achieve the organization goal, organization के goal को achieve करने के लिए, business communication जरूरी है, अगर communicate न नहीं हो सकता है, तो communication के थो, आप orders and instructions को issue करते है, communication के थो, आप एक दूसे से बातचीत करते है, right information को convey करते है, suggestions देते है, people को समझते है, counseling करते है, training और development करते है, और finally, ultimately, goal, organization का, जो goal होता है, उसको achieve करने में help होती है, elements का मतलब क्या होता, element मतलब कि किसी चीज का part, elementally one important part of something किसी चीज का part, तो communication में बहुत सारी activities हम perform करते है, बहुत सारी actions perform करते है, तब जाके हमारा communication complete होता है, तो उसका कुछ ना कुछ elements होते है, बहुत सारी चीजे होती है, जो हम perform करते है, उन्हीं एक एक चीजों क्या करते है, elements करते है, जैसे communication में आपको पता ही, कि दो लोग त और दो परसंद चाहिए होता है, एक sender होता है जो information भेजता है और एक receiver जो message को receive करता है, तो sender और receiver यह दोनों क्या होगा, यह element होगा है किसके communication के, और process क्या होता है, process में series of actions done to completed task, यानि किसी task को complete करने के लिए, किसी चीज को पूरा करने के लिए, जो different actions, जो different steps में perform करते हैं, वही चीज क्या कहलाता है, process कहलाता है, तो communication के भी कुछ elements होते हैं, और उसका एक process होता है, जिसके through आप communication को complete कर सकते हैं, तो वही चीज क्या है, process of communication और element of communication में हापे पढ़ेंगे, तो element of communication सबसे हम पहले देंगे, अब suppose करिए कि आपकी faculty, आपके teacher, जो है वह आपको बताना चाहते हैं, कि जो आपकी online class चल रही है, अब वो zoom app की वज़ाए, जो है वो google meet app से conduct करा जाएगी, ठीक, ये communication वो आपको यानि students को भेजना चाहते हैं, कि अभी तक जो है आपकी classes, जूम पे चल रही थी, अब वो zoom पे न चल के, क्या हो कही, गूगल meet पे चल रही है, तो इसके लिए उन्होंने क्या क्या है, एक message frame करेंगे, कि your online class will be conducted through google meet app, instead of zoom app link will be shared, आने की, यहाँ पे ये message भेजा जा रहा है, कि students की जो online classes जूम एप की जगाँ पे, अब google meet app के थूरू conduct कराया जाएगी, और link जो है वो share किया जाएगा, इस students के साथ, ठीक है, ये message, sir ने बना लिया, या maim ने बना लिया, उसके बाद उन्होंने क्या किया, उसको telegram पे, या फिर whatsapp के जरीए, जिस भी group में हैं आप, चाहे telegram, चाहे whatsapp जरीए, चाहे वो email के थूरू, या कोई भी medium हो सकता है, उसके थूरू क्या करेंगे, उसको pass on कर देंगे, किसको भेजेंगे, students को, clear, क्योंकि ये message students के लिए भीजा जारा है, तो students को भेज देंगे, students के पास जैसे ये message पहुँचेगा, students क्या करेंगे, वो reply करते हैं, कि okay sir, वो क्या करेंगे reply करेंगे कि okay sir clear यह सारी चीजे जो आपने देखा okay sir देख किया और sir के पास message पर हो गया कि हाँ students को information मिल चुकी है यही पूरा process होता है communication का और यही elements भी होते हैं कौन कौन से सबसे पहले sir आपके sir क्या हो गए sender उनके पास क्या था एक message था message क्या था कि वो classes जो online class होगी वो zoom की जगाँ पर google meet app के थ्रू होगी और उन्होंने क्या क्या कि उस message को type कि और किसके थ्रू भेज दिया टेलिग्राम के थ्रू टेलिग्राम एक medium हो गया एक channel हो गया जिसके थ्रू नोंने वो message को पास किया किसको receiver को receiver कौन होगे आप students लोग हो गया और उन्होंने क्या कि इस्ट्रू ने ओके सर लिखके भेजा तो यह ओके सर जो लिखके भेजा वो क्या है वो feedback कहलाता है वो क्या कहलाता है feedback क्या ने एक message भेज़ा तो उसका reply जब आप कुछ देते हैं तो ही चीज feedback कहलाता है और feedback communication में बहुत ही जरूरी है क् यही confirm करता है कि हाँ मेरा communication पूरा होगा आप suppose करी मैंने message भेज़ दिया sir ने आपको message भेज़ दिया लेकिन सामने से students के reply नहीं आया तो reply नहीं आया तो इसका मतलब यह होगा कि हमें पता ही नहीं चला कि हम तो यह doubt पूरेंगे कि पता नहीं students ने message देखा या नहीं देखा या फिर उनको समझ में आया कि नहीं समझ आया हम जो है वो clear नहीं कर सकते हैं तो इसलिए आपको reply देना ज़रूरी होता है वो अलग चीज है कि आप WhatsApp पे बेजते हैं टेलिग्राम पे बेजते हैं तो message double tick हो जाता है green tick blue tick हो जाता है और आप जान लेते हैं कि हा message seen हो चुका ह है बट फिर भी आपको जो है reply करना चाहिए खिक acknowledge करना चाहिए तो यहीं आपके elements होते हैं तो कौन कौन से elements हो गए हैं सबसे पहले sender sender means the person who sends the message also called as source or encoder ठीक तो sender मतलब क्या होगे वो person जो message भेजता है जिसके पास एक message होता है एक idea thoughts या कुछ भी होता है और वो सामने वा ideas thoughts opinion information feelings कुछ भी हो सकता है जो आप सामने वाले को बताना चाहते हैं तो जो भी चीज आप express करना चाहते हो जो चीज आप सामने वाले को बताना चाहते हो वो चीज message कहलाएगी then third हो गया medium है channel अब आपको उसको बताने के लिए कोई ना कोई medium तो होना चाहिए कोई ने कोई channel ह जाके उसको बताएंगे या फिर message कर देंगे या email कर देंगे या कोई ना कोई जरीय होता है जिसके तुरू आप जो है आप उसको बताएंगे means of transmission यानि कि आप communication कैसे करोगे इतमे भी oral इतमे भी written इतमे भी physical और digital clear आप लिक के बता सकते हो बोल के बता सकते हो physically जाके बताओ या फिर digitally जो है आप जाके medium कोई telegram whatsapp facebook का यूज करके आप communicate करोगे ठीक then fourth element होता है receiver किसको communicate करेंगे किसी person को जिसको आप सामने वोला को जो person है उसको बता रहे हो ना तो वह क्या कहलेगा receiver the person who received the message also called as decoder or listener तो हम receiver को क्या कहते है decoder कहते है फिर listener कहते है क्योंकि message को receive करता है स message को समझता है उसके बाद वो क्या करता है feedback देता है feedback reply from the receiver feedback क्या हो गया receiver ने जो sender से message आया उसके बदले में जो reply भीजता है उसको feedback कहते है reply from the receiver और feedback जरूरी होता है for effective communication effective communication के लिए feedback must है तो यह elements of communication हो गया तो five important elements होते है पहला हो गया sender, sender के पास एक message होता है, उस message को एक medium के थुरू, एक channel के थुरू send करता है, किसको receiver को, receiver message को receive करता है, decode करता है, और उसको समझ के क्या करता है, वो feedback देता है, किसको sender को, अब यही जो आपने elements पढ़े हैं, यही चीज क्या है, यही चीज आपका process of communication भी बनता ह है, क्या बनता है, process of communication, कैसे process of communication बनेगा, आप यहाँ पर देखे, आप sender, message, media, receiver, feedback, तो जब आप process of communication पढ़ेंगे ना, यही पूरा process है, यहाँ पर क्या किया, sir ने, आपके maim ने, faculty जो भी है, उन्होंने आपको message बेजा, message करके, आपको क्या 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 क आपकी classes, zoom app की जगहाँ पर गूगल मेट से चलेंगे, यह क्या है, communication है, यही process है, आप यहाँ पर figure में देख सकते है, यह क्या है, sender है, यहाँ रिसीवर है, एक channel है, channel के थूरू sender, receiver को message send करता है, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है, sender है, process of communication हो बात करेंगे, तो सबसे प information into message in the form of symbols that represent idea or concepts, यानि कि जब आप अपने message को, अपने information को convert करते हो, किसी communicable language में, concept में, symbols में, तो वही चीज क्या कहाता है, encoding कहलाता है, यानि कि creation of message, यहाँ पे जनली आप कहलें, कि आप message को create करें, आपके mind में हैं, कि आपको यह चीज बतानी है, लेकिन जो चीज आपके mind में हैं, उसको बताने के लिए, आपको उसको लिखना तो पड़ेगा, symbols में, sign में, किसी ने किसी तरीके से आपको उसको दिखाना होगा, तो वो जो आप message को encode करते हो, आपके दिमाग में, जो message उसको written form में, oral form में, symbols में, जो आप decode करते हो, उसी को क्या कहते है, encoding कहते है, अब suppose करें, आपको भूँक लगी है, यह कैसे बताएंगे, I am hungry, कैसे बताएंगे, तो आप message में type करते हो, I am hungry, तो वो चीज क्या कहलाएगा, encoding कहलाएगा, उसके बाद आप क्या करते हो, channel, channel के थुरू क्या है, message को communicate करते हो, fourth step, channel के थुरू communicate करते हो, whatsapp भेज दिया, telegram भे समझता है, अब आप यह WhatsApp में, Facebook के आप देखते होंगे, बहुत सारे science symbols का आप यूज करते हैं, तो आप भेजते हैं, तो सामने वाला उसको समझ भी जाता है, ठीक है, तो वो decode करता है message को, यानि कि आपने कहा, क्या सामने वाले को English नहीं आती है, और आप कह रहे हो, I am hungry, तो क्या सामने वाला समझ पाएगा, क्या उस message को decode कर पाएगा, नहीं कर पाएगा, तो आपको जो है, जिस language में सामने वाला समझ रहे है, उसी language में आपको communicate करना चाहिए, तो decoding मतलब क्या होगा है, decoding means interpreting the meaning of message, यानि जो message आया है, sender ने जो message भेजा है, उसको interpret करना, समझन translation of coded information into comprehensible form, यानि कि जो आपने coded language में भेजा है, उसको हम समझ सके, हम बहुत सारी चीज़े होते हैं, बहुत बार ऐसे होता है कि दूसरा सामने वाला ना समझ पाए, तो हम जो है, coded language में information को pass on करते हैं, आप लोग class में हो गया, या फिर कहीं पे हो गया, कई बार हम जो क्या ह message है, encoded message है, हम आप जो आप जो सारा करते हो, सिर्फ हम ही समझ सकते हैं, दोसरा नहीं समझ सकता है, तो that is coding and decoding, encoding and decoding, clear, तो यहाँ पर आप जब message को decode कर लेते हो, message को समझ जाते हो, उसके बाद फिर receiver क्या करेगा, feedback देता है, 7th step क्या हो गया, feedback, तो यहाँ पर देखिए, स सबसे पहले sender है, sender के बाद message होता है, उस message को encode करता है, encode के बाद channel के use करके, channel के use करके message को भेजता है, receiver को, receiver message को receive करता है, 6th stage में message को decode करता है, समझता है, ठीक है, आपने comprehensive form में convert करता है, उसके बाद समझ के वो क्या करता है, feedback देता है, feedback किसको देता है, sender को, sender को feedback दे गया disturbance anything that blocks communication यानि बहुत सारी कभी-कभी ऐसे चीज़े होती हैं जो communication को block करती है आप सब्सक्राइब करिए कि आप भीडबार इलाके में हैं आप अपने दोस्त आप से थोड़ा सा दूर है आप उसको कुछ बोलना चाहते हैं तो आप चिलाके बोल रहें लेकिन उसको सुनाई नहीं दे रहा क्यों क्योंकि वहां पर इतनी भगदर मची है इतनी आवाजे आ रही हैं कि वह सुनाई नहीं सकता आप प्लेटफॉर्म पर खड़े हो अचानक से एक ट्रेन गुज़री उसको आप कुछ कह रहते तो वह ट्रेन की नहीं साफिवाले को गलस तक हुए हो रहा है कि हम कोई चीज और है वहां पड़ा रहा है तो नहीं समझ में आएगा नहीं समझ आपर पोच dify honest psycho तो इसकी वज़े से आप नहीं समझ भाओ के मैसेश को, तो communication वहाप पूरा नहीं होता है, यह noise होता है, इसे सेमेंटिक noise होता है, special jargon, कोई ऐसा code यूज कर दिया, कोई ऐसा short form हमने use के लिए जो सामने वाले को पता ही नहीं है, तो communication पूरा होगा ही नहीं, language barriers होता है, हिंदी आती है, अंगलिस नहीं आती है, उर्दू नहीं आती, ठीक है, अब इनको क्या कहते हैं, यह अलगग टाइपके noise होता है, जेतना इको बहुता है, उतना ही जड़ाद अच्छा होगा, आप सब बोच करें कि आपने email भेज दिया Argent email था email भेजा email में जो आपने सामने ओले को email भेजा उसकी email गाइडी गलत थी वह message पहुंचा ही नहीं अब email तो आपने भेज दिया लेकिन जिसको email भेजा उसके पास internet की facility ही नहीं थी या फिर network खतम हो गया अगले दिन वह रिचार्ज कर आओ था तो एक दिन late message पहुंचता है ठीक है WhatsApp भेजा टेलिग्राम पर message भेज दिया सामने ओले को delivery नहीं हुआ तो यहाँ पर process of communication hope आपको समझ में आओ गया होगा कि sender होता है sender के पास message होता है message को जो है वो पहले encode करता है symbols में, sign में, language में convert करता है जिसको receiver समझ सके एक channel के थ्रू जो है receiver को भेजता है receiver message को receive करता है receiver message को decode करता है निक उसको समझता है उसके बाद उसको समझ के feedback देता है sender को यही पूरा process होता है तो total seven steps में आप यहाँ पे देख रहोंगे यह जो process of communication है वो seven steps में perform हो रहा है वही पर जो elements of communication थे वो क्या थे? five थे, ठिक, sender, message, media, receiver और feedback यह element of communication थे और यहाँ पे process of communication 7C यानि कि effective communication यानि कि एक अच्छा communication अगर आप करना चाहते हैं तो आपके उस communication में यह seven C होने चाहिए अगर आपके उस communication में, किसी भी communication में अगर आप यह seven C है, elements है तो फिर वो effective communication कहा जाता है तो सबसे पहले हम बात करने कि यह seven C's of communication जो word है, concept है, किसने किया था? तो यह effective public relationship जो है एक book published की गई थी 1952 में effective public relations तो यह University of Wisconsin Professor Scott M. Cutlip and L&H Center तो यह book published की गई थी तो इसमें यह पहला text book था जहां पे public relationship की फिल्ड में यह word seven C of communication introduced किया गया था तो seven C communication वहाँ पर आए था अब बात करने कि कौन कौन से वो seven C है तो सबसे पहले आता है completeness C, पहला C क्या है, completeness सबसे पहले था यहीं सबसे पहले था यहीं 7 C है, अलग अलग words आएंगे आपके सामने तो completeness, completeness containing all the necessary facts यानि कि providing all necessary information या फिर कोई question आपसे पूछा जा रहा है तो सभी question के answer को provide करना तो complete यानि कि जो भी आप information जो भी आप knowledge share कर रहे information दे रहे हैं कि आपका नाम क्या है तो आप बता रहे हो my name is my name is what क्या है आपका नाम पूरा आप बताएंगे यह complete नहीं है my name is Amit यह complete information है ठीक है my name is Amit आपसे सिर्फ अगर आपका नाम पूछा गया है तो और भी चीज़े पूछेगे आप जो data प्रवाइट करें जो भी information शेयर करें वो कैसा होना चाहिए complete होना चाहिए सभी information नेसे information वहापे आपको देनी पड़ती है clear then आता है दूसरा conciseness conciseness का मतलब होता है संचिपन यानि कि छोटे से छोटा यानि कि जब आप communication करते हैं तो आप ज्यादा से ज्यादा matter नहीं आपको detail देनी है कि पता चला कि आपको जो छोटा communication खोई सो छोटा concept समझाना था आप उसे में बहुत सारे detail में लिखते चलेगे ज्यादा lengthy हो जाता है तो फिर उसे ज्यादा concentrate नहीं करता है effective communication नहीं हो पाता चोटे से छोटा भी रखे यानि कि using least possible words यानि कि जितना कम से कम words का use करके आप ज्यादा से ज्यादा information share कर सकते हैं आप वह ऐसा ही करें तो concise रखे ज्यादा lengthy मत करिये कि यानि कि दो minute का lecture था उसमें आपने 10 minute लगा दिये तो ऐसा नहीं होना चाहिए concise होना चाहिए चोटे से छोटा होना चाहिए then आता है consideration consideration means की बिचार ध्यान यानि की सामने वाले को भी आप consider कर दी जब आप communication कर रहे हैं जब आप कोई knowledge या information दे रहे हैं तो आप सामने वाले की कैसी क्या उसका background है क्या उसका viewpoint है क्या उसका mindset है क्या सामने वाले को आती ही नहीं आती उससे आपको मतलब नहीं था तो वह effective communication नहीं होगा तो stepping into the shoes of other यानि की जो जैसा है उसके according आप उसको communicate करिए consideration next आता है आपका clarity clarity यानि की असपश्टता यानि की जो भी आप कहना चाहरे है वो clear हो अब जैसे हम यहाँ पर seven seas of communication बता है यहाँ आपको clear है कि हम seven seas के बारे में ही पढ़ेंगे कोई और दायबाय की चीज़े नहीं पढ़ेंगे तो clarity होना चाहिए कि आप क्या बताना चाहरे है क्या topic है क्या उसके content है तो emphasizing on a specific message or goal at a time यानि कि कि आप किसी एक particular time पर आप किसी एक particular goal को task को specific message को communicate करना चाहते है तो clarity होना चाहिए कि आप क्या बता चाहिए आपसे आपका नाम पुझा गया तो आप अपना नाम ही बताएंगे आप कुछ और नहीं बताएंगे कि मैं वहां रहता हूं आपका नाम पुझा आपका नाम बताना है तो clarity होनी चाहिए next जो C है that is concreteness जो भी आप कह रहे हैं वह concrete होना तरीके से यानि कि एक बार आपने किसी question का answer कुछ और दिया दूसरी बार पुझा गया वही same question तो आप कुछ आपका answer दे रहे हो आपसे पुझा गया कि इसका size कितना है तो आपने पहले बहुत दो मीटर थोड़ी दर बार पुझा गया कि इसका length कितना है तो आप बता रहे हो कि धाई मीटर तो वह concreteness नहीं हो जाता है तो आपके कुछ ना कुछ बाहिसनेस हो जाती है या फिर पॉइंट फाइफ मार्क्स या फिर साड़े पचास मार्स मतलब कि इस तरीके साब जो एक concrete answer आपको देना है तो concreteness होना चाहिए जब concreteness होती है उसमें information fix होता है definite होता है specific होता है clear होता है तो वह effective communication की तरफ लीट करता है then है next courtesy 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 यानि पॉलाइटनेस यानि कि जैसे कि आप thank you कहते हैं please kindly happy journey well done यानि कि तारीफ करना या फिर appreciate करना यह जो है आपको वहाँ पर communication में use करना चाहिए इससे क्या होता है कि relationship improve होता है और सामने वाले को भी अच्छा लगता है communicate करने में तो polite and pleasant behavior that shows respect for other people तो आपके जो words होने चाहिए उसमें sentence में words ऐसी use होने चाहिए जो polite हो pleasant हो और सामने वाले को respect भी शो कर रहे है जैसे कि आपको कुछ आपने उसको answer दिया तो thank you kindly आप किसी को stand करना चाहिए आप ख़़ा करके पूछना चाहिए तो kindly please stand up या please stand up या please stand up वाला कि इस तरीके से आपको courtesy words जो है आपको use करने चाहिए अपने communication में and then next 7th C of communication that is correctness यानि कि जो भी आप words यूज कर रहे है sentence यूज कर रहे है उल्टा सिधा data दिखा दे रहे है उसका कोई background ही नहीं तो नहीं वह approved fact होना चाहिए approved figure होना चाहिए accuracy होनी चाहिए तो correctness जब information और data जो भी आप दे रहे हैं जो आप grammar या spelling बोल रहे है punctuation है वह अगर सही है तो फिर वहाँ पे क्या होगा वहाँ पे confidence बिल्ड होता है confidence बिल्ड होता है और वह communication कैसा होगा effective होगा अब suppose करिए आपको बोलना है कि मुझे drawing करना बहुत पसंद है तो I very love drawing यह नहीं ऐसा नहीं होगा यह गलत grammar हो यह spelling हो गया यह ठीक है यहाँ पे grammar I very love drawing नहीं होता है बलकि I love drawing very much होता है तो इस तरह के आपको correctness का भी ध्यान देना है कि जो भी आप लिख रहे हैं बोल रहे हैं वह correct हो तो यह seven seas of communication होते हैं सबसे पहले completeness है नहीं कि आपका information complete होजाए और सभी information सभी necessary facts information आप दे रहे हैं then concise होना चाहिए ऐसा नहीं कि आप सभी information देने के चक्र में आपने बहुत ज्यादा lengthy कर दिया नहीं जो आपको सभी information देना है और कम से कम words का use करके देना है और courtesy उसमें आप ना कुछ ना कुछ pleasant और polite behavior वाले words को use को कर रहे हैं और correct नहीं कि आपका grammar, spelling, punctuation यह सभी चीज़ें आपकी correct हो तो अगर यह seven seas जो है आपके communication में आते हैं जब भी आप communicate करते हैं उसका use करते हैं तो वह effective communication कहलाएगा तो यह seven seas जो है communication के होते हैं वीशियो बेस्ट कीप वचेंग टो